नमस्कार साथियों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आप अपने भाग संख्या की या अपने बूथ की या कहीं की भी वोटर लिस्ट कैसे देख सकते हैं और अपना EPIC नंबर या VOTER ID नंबर कैसे जान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना VOTER ID नंबर या EPIC नंबर जानने के लिए और वोटर लिस्ट डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है। क्रोम ब्राउज़र में जाकर आपको गूगल में, जैसे आप राजस्थान की वोटर लिस्ट डाउनलोड कर रहे हैं, राजस्थान के किसी की बूथ की, तो आपको गूगल में लिखना है सीईओ राजस्थान। जैसे ये आ गया है, इस पर क्लिक करते हैं। गूगल सर्च रिजल्ट में C E O Rajasthan dot N I C dot in ये वेबसाइट आ चुकी है। इस पर क्लिक करेंगे सीईओ राजस्थान पे। ये पेज खुलकर हमारे सामने आएगा। अब हमें जाना है सिटीजन सेंटर में। ये देखिए सिटीजन सेंटर, इसमें सबसे ऊपर लिखा है supplement two of final electoral 2021, इस पर क्लिक करना है। इस जगह आपको लिखा हुआ मिल सकता है ड्राफ्ट इलेक्ट्रोल 2021 या 2022 जो भी हो, या फाइनल इलेक्ट्रोल। सबसे ऊपर का जो ऑप्शन है उसी पे क्लिक करना है वोटर लिस्ट देखने के लिए, तो इस पर क्लिक करेंगे। You are being redirect to an external website, okay करना है। ये पेज खुलकर हमारे सामने आ जाएगा। अब ये आपको पूछेगा भाई राजस्थान के किस ज़िले की आपको वोटर लिस्ट देखनी है, तो आपको ज़िला चयन करना है। जैसे मैं चयन करता हूँ, जैसे मुझे नागौर डिस्ट्रिक्ट की देखनी है। फिर ये पूछेगा विधानसभा, कौन से विधानसभा की देखनी है, तो नावा विधानसभा का चयन करेंगे। उसके बाद ये एक कैप्चा कोड आया है, वो आपको इसमें डालना है कॉलम में। सर्च कर रहा है ये।
ये नावा विधानसभा क्षेत्र के जितने भी बूथ है उन सब की लिस्ट खुलकर हमारे सामने आ चुकी है। अब आपको जो भी डाउनलोड करनी है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे आपको, जैसे मैं मेरी करता हूँ डाउनलोड, तो मैंने यहाँ इस पर क्लिक किया है व्यू और प्रिंट पे। व्यू और प्रिंट पे क्लिक करते ही ये वो एक पेज और खुलेगा, ये आ गया। अब इसमें आपको एक कैप्चा और डालना है। वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक करते ही ये ओपन का एक ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक करते ही वोट लिस्ट है वो डाउनलोड हो जाएगी। ये डाउनलोड हो चुकी है। आप अपनी फाइल मैनेजर में या फिर अपने जो क्रोम ब्राउज़र है उसमें जो डाउनलोड्स है वहाँ जाकर ये देख सकते हैं। सप्लीमेंट ये डाउनलोड हो चुकी है। राजस्थान की वोटर लिस्ट तो हमने डाउनलोड कर ली। अब जैसे आपको पंजाब की वोटर लिस्ट डाउनलोड करनी है तो आपको यहाँ डालना है C O Punjab. Same process है, कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, फिर भी मैं आपको एक बार करके और बता देता हूँ। ये ऊपर तो एड्रेस है वहाँ का, ये देखो नीचे C O Punjab dot G O V dot in की वेबसाइट आ गई है, इस पर क्लिक करेंगे। वैसे तो वहाँ सीधे आ गया था ड्राफ्ट इलेक्ट्रोल का ऑप्शन, लेकिन मैं आपको पूरी वेबसाइट खोल के बता देता हूँ। ये C O Punjab dot G O V dot in website खुल चुकी है। ये पेज खुलकर हमारे सामने आ चुका है। अब हमें क्लिक करना है ड्राफ्ट इलेक्ट्रोल 2022 पे। वहाँ तो राजस्थान की जो वेबसाइट थी उस पर लिस्ट आ रही थी, यहाँ पर ये एक पेज मैप खुल रहा है, उसमें से आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आपको जालंधर की कोई इलेक्ट्रोल या वोटर लिस्ट डाउनलोड करनी है तो इस पर क्लिक करेंगे। ये जालंधर अब पूछ रहा है जालंधर के कौन से विधानसभा क्षेत्र की, तो जैसे हम करतारपुर की करते हैं तो करतारपुर पे क्लिक करते हैं। ये करतारपुर आ गया है। अब हमें करतारपुर की जो इलेक्ट्रोल्स है, पीडीएफ फाइलें हैं, ये सारी यहाँ है, इस पर क्लिक करेंगे।
अब प्रतापपुर के जितने भी बूथ है उनकी लिस्ट आ चुकी है। जैसे अब हमें जमालपुर की डाउनलोड करनी है तो जमालपुर पे क्लिक करेंगे। ये पूछ रहा है I am not a robot, ये क्लिक करते ही डाउनलोड हो जाएगी। ये आपके पास पंजाब के जालंधर के करतारपुर विधानसभा क्षेत्र के जो जमालपुर कोई गांव है वहाँ की वोटर लिस्ट आ चुकी है। अब आप इसमें देख सकते हैं पूरी वोटर लिस्ट है। ऐसे आप अपनी वोटर लिस्ट देख के अपने नाम सर्च करके उसमें और अपने EPIC नंबर देख सकते हैं। EPIC नंबर है वो सबसे ऊपर की तरफ आते हैं। इस प्रकार आप अपनी वोटर लिस्ट देख सकते हैं और अपने EPIC नंबर या जो VOTER ID नंबर है वो जान सकते हैं। देश के किसी भी कोने की वोटर लिस्ट आप ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी स्टेट की, किसी भी डिस्ट्रिक्ट की, किसी भी विधानसभा क्षेत्र की और कोई भी जो बूथ है, किसी भी बूथ की आप वोटर लिस्ट डाउनलोड करके यहाँ से देख सकते हैं। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पूरे देश की वोटर लिस्ट आपको प्रोवाइड करवाता है। इस प्रकार आप वोटर लिस्ट डाउनलोड करके अपना EPIC नंबर है वो जान सकते हैं।